नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग GENERAL SCIENCE पोर्शन कवर कर रहे थे आपके DFCCIL का ऑपरेशन और BD एग्जामिनेशन के लिए। और देखिए जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किया हुआ है इसका, तो हमने अलग से प्लेलिस्ट इसका बना दिया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। और इसके साथ में देखिए इसका हमने पूरा कंप्लीट पीडीएफ नोट्स भी तैयार किया हुआ है, जिसमें कि आपको GENERAL SCIENCE के जितने भी टॉपिक्स हैं आपके, जैसे आपका बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री और साथ में इन्वायरमेंटल साइंस का, तो आपको जो है केवल एक ही पीडीएफ के अंदर में सारे कंटेंट आपको मिल जाएंगे। तो इसका देखिए लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और इसके साथ में देखिए दोस्तों, हमने एक कोर्स भी लॉन्च किया हुआ है, स्पेशली जो DFCCIL का एग्जामिनेशन में जो एग्जीक्यूटिव और जूनियर एग्जीक्यूटिव जो ऑपरेशन और BD का जो पोस्ट है, तो इसमें देखिए जितने भी आपके ये मेन सब्जेक्ट आपके हैं, जैसे जीके का हो गया, GENERAL SCIENCE का हो गया, history of Indian railway और DFCCIL का आपके हो गए, ECONOMICS और MARKETING का आपका हो गया, और कस्टमर रिलेशनशिप का मैनेजमेंट का हो गया। तो इनका जो है यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज लेक्चर्स तो प्रोवाइड किया ही जाएगा और साथ में पीडीएफ भी आपको मिलेगा अलग से इसमें, और सब्जेक्ट वाइज इसमें आपको जो है टेस्ट सीरीज भी आपको प्रोवाइड करेंगे। तो ये देखिए केवल ओनली वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में केवल ये अवेलेबल है आपका। और इसके लिए आप लोग हमारा ऐप डाउनलोड कर लेना, SIRJEE CLASSES के नाम से है, इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो जो लोग भी डेडिकेटेड वे में प्रिपरेशन करना चाहते हैं, खासकर जो आपका ऑपरेशन और BD का एग्जामिनेशन है, तो आप लोग जो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे, यहाँ पे जो आपको कंप्रीहेंसिव वे में इन सभी सब्जेक्ट का बारे में आपको पढ़ाया जाएगा। और इसके लिए देखिए जब आप लोग ऐप को डाउनलोड करोगे तो आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा और उसके बाद फिर आपको स्टोर सेक्शन में जाना है। और स्टोर सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पे आपको कोर्स दिख जाएगा DFCCIL एग्जामिनेशन वाला जो है आपका। और उसके बाद फिर जब आप लोग बाय कर लोगे तो आपको फिर कंटेंट में जाना है। यहाँ पे आपको जो है सभी के फोल्डर्स आपको मिल जाएंगे, लेक्चर जो आपके सब्जेक्ट वाइज है, जीके के, GENERAL SCIENCE का, history of railway का और DFCCIL का, ECONOMICS, MARKETING, CRM का, और साथ में जो पीडीएफ फाइल्स है, तो ये सभी का आपको अलग-अलग फोल्डर मिल जाएगा। तो जो लोग भी कंप्रीहेंसिव वे में तैयारी करना चाहते हैं इस एग्जाम के लिए, तो आप लोग जो है यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे बेनिफिट ये रहेगा कि आपको कोई ऐड यहाँ पे नहीं आएगा, जैसा कि यूट्यूब में आपको आती है। तो आप लोग इसको कर सकते हो। यहाँ पे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो पिछले क्लास में हमने जो है इलेक्ट्रिसिटी के बारे में हमने स्टडी किया था। तो देखिए आज का जो टॉपिक है इसमें हम लोग कवर करेंगे WAVES के बारे में। तो देखिए जो WAVES आपके होते हैं जिसमें कि आपको स्टडी करना है, जो आपके रहता है इसमें टाइप का वाटर WAVES का, साउंड WAVES का हो गया, और इसके बाद में जो आपके उनके प्रॉपर्टीज़ क्या होते हैं, तो ये सारा कुछ जो है आपको इसमें स्टडी करनी है। तो WAVES देखिए ये जो है आपका अकर तभी होता है कि जब भी कोई मान लीजिए कोई सिस्टम है उसमें अगर डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है तो वहाँ पे जो है WAVES आपको देखने को मिलते हैं। जैसे हम वाटर की ही बात करते हैं, पानी जो आपका रहता है एक लहर जो, अब जैसे मान लीजिए कोई नदी है उसमें आप कोई अगर स्टोन्स आप थ्रो करते हैं तो आप देखते होंगे कि इस तरीके का आपका एक वेव जनरेट होती है। तो जब भी डिस्टर्बेंस अगर कोई सिस्टम में होती है तो वहाँ पे जो है आपका एक WAVES आपका जनरेट होगा, यानी कि उसके अंदर में WAVES अकरिंग होगी।
और इस केस में देखिए क्या होगा ना यहाँ पे कि वो जब प्रोपगेशन होगा आपका तो वो जो है एक रीजन से दूसरे रीजन में वो चलेगा उस सिस्टम के अंदर में। इसका एग्जाम्पल की हम बात कर सकते हैं आप, तो जैसे साउंड का ही आपका हो गया, तो साउंड क्या है, ये भी आपका एक वेव सी है। हम जो बोलते हैं तो जो हमारा साउंड जा रहा है तो वो आपका एक वेव है जो कि एक मीडियम की ज़रूरत होती है इसे प्रोपगेशन के लिए। और इसी तरीके से जैसे आपका लाइट हो गया, तो लाइट भी आपका क्या है, ये भी आपका एक तरीके का एक WAVES ही है। इसी तरीके से ओशियन में जो आपके WAVES होते हैं, रेडियो आपका हो गया, टेलीविज़न का ट्रांसमिशन जो करते हैं हम लोग, तो ये सारा जो है एक WAVES जो होते हैं वो ट्रांसमिट होते हैं, WAVES के फॉर्म में ही आपके चलते हैं। तो ये जो है आपका एक डिस्टर्बेंस के बेसिस पे क्रिएट होती है। और इसके बाद आपका जैसे अर्थक्वेक है, तो ये सारा जो है आपका एक वेव फिनोमिना ही है एक्चुअली में। तो अब देखिए जो WAVES जो आपके होते हैं ना, तो मेनली ये थ्री टाइप्स के WAVES आपके होते हैं। एक आपका मैकेनिकल WAVES हो गया, दूसरा आपका हो गया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES हो गया, और तीसरा आपका है यहाँ पे मैटर WAVES है। तो यहाँ पे जो है हम लोग इन सभी को एक एक करके यहाँ पे स्टडी करेंगे हम लोग। तो पहला देखिए जैसे मैकेनिकल वेव आपका है, तो मैकेनिकल वेव जो है ये आपका क्या होता है कि इसका देखिए मैकेनिकल वेव आप यहाँ पे डायग्राम आप देख सकते हो, यहाँ पे मैकेनिकल वेव जो है आपका, तो इनके लिए मटेरियल की मीडियम की एक ज़रूरत पड़ती है। जैसे कोई WAVES आपके हैं तो वो आपका प्रोपगेशन तो करते हैं, लेकिन उनके लिए जो मीडियम जो होनी चाहिए, एक मीडियम होनी चाहिए जिसके थ्रू वो प्रोपगेट कर सके। तो जो WAVES, ऐसे वेव जो रहेंगे जिनको जो है एक मीडियम की ज़रूरत पड़ती है, अर्थात इसका मतलब ये हो गया सिंपल लैंग्वेज में कि ये जो वैक्यूम है आपका ये ट्रैवल नहीं कर सकते, इनको कोई ना कोई एक मीडियम की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे वेव को बोलते हैं हम लोग मैकेनिकल WAVES. तो इसका सिंपल सा डेफिनेशन आपका हो जाएगा यहाँ पे कि that is mechanical waves require a material medium for their propagation, that means they can not travel in their vacuum. यानी कि ऐसे waves which require a material medium for their propagation is known as the mechanical waves. तो इसका देखिए एग्जाम्पल की हम बात करते हैं, तो ये एग्जाम्पल आप लोग याद कर लेना, ये एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। जैसे कि आपका वाटर WAVES हो गया, साउंड WAVES आपका हो गया और सिस्मिक WAVES आपके हो गए। तो ये सारे जो आपके मैकेनिकल WAVES के एग्जाम्पल है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे जो मैकेनिकल WAVES आपके होते हैं जिनको मटेरियल मीडियम की ज़रूरत पड़ती है प्रोपगेशन के लिए, अर्थात ये वैक्यूम में आपको ट्रेवल नहीं कर सकते हैं, तो ये जो है आपके दो टाइप्स के इसके होते हैं। एक आपका होता है ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव, दूसरा आपका होता है लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल वेव। तो ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES क्या होता है, तो ये हम लोग यहाँ पे एक एक करके इनको स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम देखते हैं ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव के बारे में। तो मैकेनिकल वेव के बारे में आपने देख ही लिया कि इसके लिए जो एक मटेरियल मीडियम की ज़रूरत पड़ती है प्रोपगेशन के लिए। तो जो ट्रांसवर्स जो मैकेनिकल वेव आपके जो होते हैं ना, तो ये जो है आपका एक तरीके का कोई भी मान लीजिए कोई मीडियम है, अब जैसे कि मैकेनिकल वेव है तो ये तो एक मीडियम के ही ज़रूरत होगी। तो कोई भी मान लीजिए कि आपका इलास्टिक मीडियम है तो जिसमें कि वेव आपका जो प्रोपेगेट कर रहा है, तो इस केस में क्या होगा, यहाँ पे देखिए जो आपका यहाँ पे जो पार्टिकल की जो वाइब्रेशन जो होती है, तो वेव जो है आपका वो उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में यहाँ पे जो है आपका वाइब्रेशन करेगा।
तो इसको बोलते हैं हम लोग ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव। अब यहाँ पे फिगर के थ्रू भी आप इसको देख सकते हैं, ये जो है आपका ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव का एग्जांपल दे रहा है। तो इसमें जो है वेव जब के प्रोपेगेट होंगे ना, तो जिस भी डायरेक्शन में पार्टिकल की वाइब्रेशन होगा आपका, तो उसके जस्ट ये परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो आपका वेव है वो प्रोपेगेट करेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं परपेंडिकुलर डायरेक्शन आपका है। मान लीजिए पार्टिकल का जो वाइब्रेशन है आपका, तो वो अगर इस तरीके से है तो इसमें जो वेव आपका प्रोपेगेट करेगा तो आपका देखिए परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रहेगा आपका। आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से। तो इनको बोला जाता है ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव बोलते हैं हम लोग। तो देखिए जो ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव जो आपके रहते हैं तो इनको जो है सॉलिड वेव भी जनरेट किया जा सकता है। सॉलिड वेव तो जनरेट ये होते ही हैं आपके, और इसके साथ में जो लिक्विड होते हैं तो सिर्फ उसके जो अपर जो सरफेस होते हैं तो वो सिर्फ वहीं पे जनरेट किए जा सकते हैं। लेकिन इनका जो है लिक्विड, सॉरी इनका गैस में जो रहते हैं आपके और लिक्विड के इनसाइड में, तो वहाँ पे जो है इनको जनरेट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि वहाँ पे जो है रिजिडिटी नहीं होती है। तो आप जानते हैं कि सॉलिड में रिजिडिटी ज़्यादा होती है, तो इस केस में सॉलिड में जो है इनको ईजिली जनरेट किया जा सकता है मैकेनिकल ट्रांसवर्स मैकेनिकल WAVES को। लेकिन गैसेस में तो होगा ही नहीं आपका, और लिक्विड के इनसाइड में नहीं होगा, बस उसका जो लिक्विड का जो अपर जो सरफेस होता है सिर्फ वहीं पे जो ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव है ये जनरेट आपका किया जा सकता है। तो ये चीज़ जो है आपको इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखनी है। अब देखिए जो ट्रांसवर्स वेव आपका रहता है तो ये जो है आपका क्रेस्ट और साथ में जो आपका ट्रफ रहता है तो ये जो है उसके फॉर्म में ये आपका प्रोपेगेट करती है। तो इसमें देखिए जो क्रेस्ट है आपका, क्रेस्ट हम लोग बोलते हैं, जैसे वेव आपका है इस तरीके से आप देख रहे हैं, वेव आपका इस तरीके से जो आपका चलता है यहाँ पे। तो इसमें जो आपका ऊपर का जो पोर्शन जो रहता है, यानी कि जो इसका क्रेस्ट है, यानी कि जो मैक्सिमम जो अपवर्ड जो डिस्प्लेसमेंट आपकी होती है, तो इसको बोलते हैं हम लोग क्रेस्ट। और जो नीचे है आपका, यानी कि जो मैक्सिमम जो डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट जो इसकी हो रही है, तो इसको बोलाता है ट्रफ। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको नोटिस करना है यहाँ पे और याद कर लेना यहाँ पे कि जो क्रस्ट है आपका, तो ये होता है आपका मैक्सिमम अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट, और ट्रफ जो आपका ये मैक्सिमम डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट जो आपकी होती है। और यहाँ पे देखिए जो दो आपका कंजिक्यूटिव क्रेस्ट है या फिर दो आपका कंजिक्यूटिव ट्रफ है, एक आपका नीचे ये जो आपका डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ये जो है पहला और इसके बाद दूसरा है, या फिर आपका क्रेस्ट है ऊपर का और अगला जो क्रेस्ट है, तो इसके बीच का जो डिस्टेंस जो आपका होता है यहाँ पे, तो इसको देखिए बोला जाता है वेवलेंथ बोलते हैं हम लोग, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं लेमडा से। तो आप यहाँ पे देख भी सकते हो, जैसे कि आपका एक यहाँ पे पहला क्रेस्ट है, उसके बाद दूसरा क्रेस्ट है, तो इसके बीच में जो कंजिक्यूटिव दो क्रेस्ट होंगे उसके बीच का जो डिस्टेंस है तो ये होता है उसका वेवलेंथ। ये चाहे आपका क्रेस्ट का हो सकता है या फिर आपका ये ट्रफ का भी आपका ये हो सकता है यहाँ पे, और इनको रिप्रेजेंट किया जाता है आपका लेमडा से। तो ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको अच्छे से ध्यान में रखना, क्वेश्चन भी आपका इसी से ही पूछा जाता है।
अब यहाँ पे देखिए दूसरा आपका है लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES है। तो देखिए मैकेनिकल WAVES है तो इसके भी मीडियम की ज़रूरत तो पड़ेगी ही, लेकिन ये देखिए लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES इनको हम लोग इसलिए बोलते हैं हम लोग, जैसे मान लीजिए कोई इलास्टिक मीडियम आपका है तो इस केस में लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल वेव किनको बोलेंगे हम लोग, तो इसमें देखिए क्या होगा कि जो वेव जो प्रोपेगेट करते हैं यानी कि वो ट्रांसमिट करेंगे आपके, जिस डायरेक्शन में पार्टिकल की वाइब्रेशन होगी तो उसी डायरेक्शन में जो वेव होते हैं वो प्रोपेगेट आपके करेंगे। तो इनको बोलाता है लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES, यानी कि पार्टिकल के जो वाइब्रेशन है उसी डायरेक्शन में वेव आपका प्रोपेगेट कर रहा है तो उनको बोलते हैं हम लोग लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES. तो I hope कि डेफिनेशन आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पे जो आपका लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES है तो इस तरह के जो वेव जो आपके रहते हैं लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES, तो इनको जो है हम लोग जितने भी मीडियम्स आपके होते हैं, जैसे आपका सॉलिड, लिक्विड और गैसेस मीडियम आपके हो गए, तो इन सभी में जो है इनका जनरेशन किया जा सकता है। और इसके साथ में जो सच जो WAVES आपके होते हैं इस तरीके के, तो ये जो है आपका कंप्रेशन और रिफ्रैक्शन टाइप के होते हैं, इसी फॉर्म में ये आपका ट्रांसमिट करते हैं। तो इसका एग्जांपल मेनली देखिए इंपॉर्टेंट है। तो एग्जांपल देखिए लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES की हम बात करते हैं तो इसका एग्जांपल में आपका हो गया जैसे साउंड WAVES आपका हो गया, जो एयर में आपका ट्रेवल करता है वो आपके हो गए, अर्थक्वेक का जो WAVES आपका हो गया वो हो गया, इसी तरीके से जो वाटर WAVES जो आपके जनरेट जो होते हैं आपके, तो ये सारे के सारे लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES का एग्जाम्पल है। तो ये जो आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि कौन सा एग्जाम, कौन इनमें से है जो एग्जाम्पल आपका लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES का। तो इसमें आपका साउंड WAVES आपका हो गया, एयर में जो आपका रहता है, अर्थक्वेक WAVES आपका हो गया, वाटर WAVES आपका हो गया, तो ये सारे के सारे मैकेनिकल WAVES के लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES का आपके एग्जाम्पल है। अब भाई यहाँ पे हम लोग देखते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES के बारे में। तो आपने जो है यहाँ पे देख लिया, जैसे कि आपका एक आपका लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल वेव और दूसरा आपका था यहाँ पे ट्रांसवर्स मैकेनिकल वेव, तो वो तो आपने देख लिया कि उसके लिए मटेरियल मीडियम की ज़रूरत होती है। लेकिन देखिए जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो आपके होते हैं तो इनको जो है कोई भी मीडियम की ज़रूरत नहीं करती, नहीं पड़ती है इनका प्रोपगेशन के लिए। तो ऐसे जो WAVES आप कहते हैं उनको बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES क्या होते हैं और किस तरीके से जनरेट आपके किए जाते हैं, देखिए जैसे कि कोई भी आपका इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड जहाँ भी आपका रहता है, मतलब उसमें जो ऑसिलेशन जो होती है ना, तो उसके चलते जो WAVES आपका जनरेशन होता है तो उसको बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का क्या होगा, इसका सिंपल डेफिनेशन हो जाएगा कि it is a wave generated by the oscillations of electric and magnetic field oscillating mutually perpendicular to each other. अब यहाँ पे देखिए जैसे कि आपका इसमें मैग्नेटिक फील्ड है और इलेक्ट्रिक फील्ड है, दोनों आपस में क्या होता है, आपस में म्यूचुअली एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। तो इसमें जो है आपका मतलब कि इनका ऑसिलेशन के चलते एक वेव आपका जनरेट होता है, जिसे बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बोलते हैं हम लोग इसे।
और इसका प्रोपगेशन के लिए जो है कोई भी मीडियम की ज़रूरत नहीं पड़ती है इनको प्रोपगेशन के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको इसको याद रखना है। अब देखिए कोई भी आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो आपका रहता है ना, तो इनमें जैसे आपका फ्रिक्वेंसी, वेवलेंथ और जो वेलोसिटी जो होती है वेव की, तो इनका एक इक्वेशन रहता है जो कि आपको यहाँ पे याद रखना है। ये एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। इसका एक एक्सप्रेशन आपका होता है यहाँ पे, that is C is equal to V lambda. तो इसमें सी जो है आपका, ये जो आपका हो जाएगा, जैसे वेलोसिटी जो आपकी रहती है वो आपका हो जाएगा। और इसके बाद देखिए इसमें जो आपका दिया हुआ है यहाँ पे लेमडा जो दिया आपका यहाँ पर, ये आपका क्या हो जाएगा, that is wavelength है, और सी जो है आपका ये आपका फ्रिक्वेंसी हो जाएगा। तो आपको जो है याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपका इससे, that is C is equal to V lambda. अब यहाँ पे देखिए हम बात करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की। तो देखिए जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशन जो होते हैं आपके, वो डिफरेंट टाइप के आपके रेडिएशंस होते हैं। जैसे कि आपका रेडियो WAVES हो गया, माइक्रोवेव्स हो गया, इंफ्रारेड हो गया, विजिबल आपका रेड हो गया, अल्ट्रावायलेट रेज हो गया, एक्सरे हो गया और गामा रेज हो गया। तो इनको जो है एक ऑर्डरली बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूशन किया गया हुआ है, क्योंकि ये सारे जो आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस आपके होते हैं तो इनको जो है उनका फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ के बेसिस पे इनको एक ऑर्डर में अरेंज किया गया हुआ है। तो यही होता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो आपका रहता है, तो इसमें जो है आपका, जैसे कि अगर हम बात करते हैं longest wavelength to shortest wavelength में, तो यहाँ पे एक ऑर्डर में आप लोग याद कर लेना इसको। अब यहाँ पे देखिए वेवलेंथ में आपका दिया हुआ है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जैसे कि आपका यहाँ पे देखिए रेडियो WAVES है, तो इसका जो होता है आपका that is ten के पावर थ्री है मीटर इसकी है। उसके बाद माइक्रोवेव्स इसके टेन के पावर माइनस टू है, इंफ्रारेड आपका टेन के पावर माइनस फाइव है। तो आप देख रहे हैं कि वेवलेंथ जो है आपका, अगर इस ऑर्डर में हम लोग चलते हैं तो यहाँ पे देखिए वेवलेंथ क्या हो रही है आपके डिक्रीज हो रही है, लेकिन जो फ्रीक्वेंसी आपका होता है तो इस ऑर्डर में आपका इंक्रीज होती है। तो इस तरीके से यहाँ पे अगर आप देखिएगा, जैसे कि हम बात करते हैं आपका लॉन्गेस्ट वेवलेंथ से लेकर शॉर्टेस्ट वेवलेंथ का, तो सबसे ज़्यादा जो लॉन्गेस्ट वेवलेंथ आपकी होती है तो वो है आपका रेडियो WAVES का। उसके बाद फिर आपका होगा, उससे कम होगा इसका माइक्रोवेव्स का, उससे कम होगा इंफ्रारेड का, उसके बाद विजिबल का, उसके बाद अल्ट्रावायलेट रेज का, फिर एक्सरे का, और उसके बाद सबसे कम आपका होगा गामा रेज का। लेकिन फ्रीक्वेंसी आपका इधर बढ़ेगा, तो आपको जो है इसको एक ऑर्डरली बेसिस पे आपको यहाँ पे याद रखनी है। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे लॉन्गेस्ट वेवलेंथ कौन सी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES की होती है, तो वो है आपका रेडियो WAVES का। और सबसे शॉर्टेस्ट किसकी होती है वेवलेंथ, तो वो आपका होगा गामा रे का। और फ्रीक्वेंसी की बात करी जाए इसका जस्ट में, तो आप लोग इसको उल्टा कर देना यहाँ पे। फ्रीक्वेंसी जो आपका सबसे ज़्यादा होती है वो गामा रेज की होगी और सबसे कम आपका होगा रेडियो WAVES की। ये इस स्पेक्ट्रम की बेसिस पे हम यहाँ पे आपको बता रहे हैं।
अब यहाँ पे देखिए एक इम्पोर्टेंट नोट आपका है कि जैसे देखिए ये भी आपसे पूछ लिया जाता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो आपके होते हैं, तो ये तो आपने देख लिया यहाँ पे इसका एग्जाम्पल है। तो आपका देखिए ये एग्जाम में भी पूछा जाता है, जैसे कि आपका कैथोड रे हो गया, साउंड वेव आपका हो गया, अल्फा रे आपका हो गया, बीटा आपका हो गया, और साथ में जो आपका अल्ट्रासोनिक जो WAVES जो होते हैं आपके, तो ये जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES का एग्जाम्पल नहीं है। तो ये आप लोग ध्यान रखना। साउंड WAVES आपने देख ही लिया कि ये जो तो ये तो आपका जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इस ये जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES तो आपका ये है ही नहीं। ये आपने देखा था कि इसका एग्जाम्पल आपका किसका था, आपका लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल WAVES का एग्जाम्पल है। तो साउंड WAVES तो आपका ऐसे भी नहीं होगा, लेकिन ये पूछा जाता है इसमें कि इनमें से कौन सा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES नहीं है। तो साउंड वेव से आपका उसमें दिया रहेगा, तो वो जो है आपको टिक करना है, ध्यान से देखते हुए करना है। तो इसमें कौन कौन सा नहीं होगा ये आप लोग याद कर लेना। कैथोड रे है, साउंड WAVES है, alpha ray, beta, ultrasonic waves है, ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES का एग्जाम्पल नहीं है। कौन कौन होते हैं तो यहाँ पे आपका ये जो दिया हुआ एक ऑर्डर में आप लोग इसको याद रखना। तो यहाँ पे जो है हम लोग जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के अंदर में आपके जो ये सारे जो WAVES होते हैं इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। क्वेश्चन आपका इनसे भी और डिटेल में भी पूछा जाता है। तो यहाँ देखिए एक आपका जैसे फ्रीक्वेंसी है और इसमें आपका एक वेवलेंथ होगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रीक्वेंसी की हम बात करते हैं आपका, तो जो आपका जैसे कि रेडियो WAVES है तो इसका जो फ्रीक्वेंसी अप्रोक्स में आपका टेन के पावर फोर आपका रहता है। और इधर आप देख रहे हैं कि जो आपका इधर आप जाते हैं तो जो फ्रीक्वेंसी आपका इंक्रीमेंट होते जा रही है। तो इस ऑर्डर में फ्रीक्वेंसी आपका इंक्रीमेंट होगा और वेवलेंथ जो है आपका इसमें इस तरीके से आपका ये डिक्रीमेंट होगा। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको याद रख लेना है। यहाँ पे ये क्वेश्चन आपसे बराबर पूछा जाता है हमेशा कि फ्रीक्वेंसी किसकी ज़्यादा होगी, तो आपका होगा यहाँ पे that is, ये इसमें अगर एग्जाम्पल में आपका अगर दिया रहेगा तो आप लोग उसको बेसिस पे आपको करना है। तो इसका देखिए आपका होता है यहाँ पर आपका that is gamma rays का आपका हो जाएगा। और वहीं पे देखिए जो आपका अगर पूछा जाए कि सबसे कम किसकी होगी, अब फ्रीक्वेंसी की बात करें तो वो आपका रेडियो WAVES का हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ये डिफरेंट स्ट्रक्चर का आपका दिया हुआ है यहाँ पे, एक्चुअली इनका नहीं है, ये आप लोग नोट ये इस पे कंफ्यूज नहीं होना। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट जो दिया हुआ है ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES का जो यूजेज जो होते हैं इसके, तो इसका देखिए जैसे कि आपका गामा रेज है, तो ये इंपॉर्टेंट जितने भी WAVES आपके हैं जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES के ही, तो उनसे क्वेश्चन जो पूछा था सिर्फ उसी को हम लोग कवर करेंगे यहाँ पे। तो देखिए जो गामा रे आपका रहता है तो इसका जो स्टडी किया जाता है तो इससे हमें वैल्यूएबल जो इन्फॉर्मेशन होती है, ये जो आपका एटॉमिक न्यूक्लियस होता है तो उसके बारे में हमें पता चलता है गामा रेज का स्टडी करने से। और उसके बाद जो आपका एक्सरे है तो एक्सरे भी देखिए ये जो है आपका जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का ही पार्ट है, इधर से हम लोग स्टडी करते आ रहे हैं। तो एक्सरे जो आपका है तो इसका देखिए यूज़ क्या आता है, एक डायग्नोस्टिक टूल की तरह ही इसका यूज़ क्या आता है मेडि-, मेडिसिन में, या फिर और जो आपका रहता है क्रिस्टल स्ट्रक्चर होता है उसको स्टडी करने के लिए भी एक्सरे का यूज़ किया जाता है। तो डायग्नोस्टिक के लिए भी देखिए एक्सरे किया जाता है आपके बॉडी के पार्ट्स का, तो उससे पता चलता है कहाँ पे क्या डिफेक्ट्स है।
फिर उसके बाद देखिए जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जो है आपका, तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन देखिए इसका यूज़ क्या आता है, स्टरलाइजेशन पर्पज़ के लिए इसका यूज़ किया जाता है। और इसके साथ में जैसे मान लीजिए कोई जेम्स है, यानी कि कोई ज्वेलरी है, तो उसकी प्योरिटी कितनी है, या जो रत्न जो होते हैं आपके, तो वो उनका प्योरिटी चेक करने के लिए भी यूज़ किया जाता है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का। और इसके साथ साथ में जैसे कोई करेंसी वो नकली है या नहीं है, क्या मतलब वो नकली है या फिर असली है, तो इसको पहचान करने के लिए भी अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का यूज़ किया जाता है। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका इंफ्रारेड रेडिएशन है। तो इंफ्रारेड रेडिएशन जो आपका है, जैसे I R short में हम लोग बोलते हैं इसे, तो इसका देखिए फिजिकल थेरेपी में यूज़ किया जाता है और इसके साथ में इंफ्रारेड फोटोग्राफी में भी यूज़ किया जाता है और इसके साथ में इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में भी इनका यूज़ किया जाता है एज ए रिमोट कंट्रोल की तरह। तो देखिए जितने भी रिमोट कंट्रोल आज आजकल आपके आते हैं तो इन सभी में इंफ्रारेड रेडिएशन का ही यूज़ किया जाता है। फिर उसके बाद देखिए अगला आपका है माइक्रोवेव्स है। तो माइक्रोवेव जो है इनका देखिए यूज़ करता है कम्युनिकेशन पर्पज़ के लिए, नेविगेशन के लिए हो गया, और साथ साथ में जो एटॉमिक और जो मॉलिकुलर स्ट्रक्चर जो होती है तो उनका स्टडी करने के लिए भी माइक्रोवेव्स का यूज़ किए जाते हैं। और इसके साथ में जो माइक्रो ओवन जो आपके रहते हैं तो उसमें भी माइक्रोवेव्स का यूज़ किया जाता है। और उसके बाद आपका रह गया यहाँ पे रेडियो वेव जो है, तो देखिए जो रेडियो वेव्स आपके होते हैं तो इनका यूज़ क्या आता है, रेडियो और टीवी का कम्युनिकेशन के लिए हम इनका यूज़ करते हैं। तो ये जो इतने भी इंपॉर्टेंट जो यूजेज है आपके, जो आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम सीरीज को दिया हुआ है, तो आपको इसको याद रखना है और इसी सीरीज में आपको याद रखनी है। जैसे radio wave, microwave, infrared, visible light आपका हो गया, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आपका हो गया, एक्सरे हो गया, और उसके बाद फिर गामा रे आपका हो गया। तो इस ऑर्डर में आपका जो है फ्रीक्वेंसी का इंक्रीमेंट होगा और वेवलेंथ का डिक्रीमेंट आपका होगा, डिक्रीमेंट होगी। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाता है एग्जाम में। अब भाई यहाँ पे हम लोग कुछ क्वेश्चंस करते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो क्वेश्चन देखिए, और ये सारा देखिए आपको पीडीएफ में ही मिल जाएगा पूरा कंप्लीट। तो क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है कि which of the following rays are not electromagnetic waves, तो इनमें से कौन सा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES नहीं है। तो यहाँ पे आंसर देखिए दिया हुआ है भले ही, लेकिन यहाँ पे देखिए आप जैसे कि दिया हुआ एग्जाम्पल में आपका गामा रेज है, बीटा रेज है, माइक्रोवेव्स है और एक्सरे है। तो आपने देखिए एक सीरीज में इसको पढ़ा होगा जिसमें कि आपका गामा रेज भी था, माइक्रोवेव से था और एक्सरे भी था। लेकिन देखिए जो बीटा रे आपका है तो ये जो आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES का एग्जाम्पल नहीं है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी इसका हो जाएगा। फिर अगला देखिए आपका यहाँ पे दिया हुआ है कि आंसर क्वेश्चन देखिए दिया हुआ है यहाँ पर आपका कि electromagnetic waves are represented in which of the following format. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES आपके रहते हैं ना, तो इनको जो है किस फॉर्मेट में रिप्रेजेंट किया जाता है। तो इसमें देखिए दिया हुआ लॉन्गिट्यूडनल WAVES, ट्रांसवर्स WAVES और इसके बाद साइनोसॉइडल वेव या फिर सरफेस WAVES. तो देखिए जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES आपके होते हैं तो इनको हम लोग साइनोसॉइडल WAVES के फॉर्म में हम लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग। तो इसका देखिए राइट आंसर ऑप्शन सी आपका हो जाएगा।
तो देखिए जो साइनोसॉइडल WAVES आपके होते हैं ना, तो इनको जो है ऑसिलेशंस के फॉर्म में भी इनको भी डिस्क्राइब किया था, जो कि एक पीरियोडिकली बेसिस पे आपका इस तरीके से मूवमेंट करती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे क्रेस्ट और ट्रफ का जो फॉर्मेशन आपका होता है तो साइनोसॉइडल WAVES आपका इसी तरीके से होते हैं। तो जो वेव, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक WAVES आपके रहते हैं तो उनको जो है हम इनको साइन कर्व के फॉर्म में इनको रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग। तो इसीलिए देखिए इनको साइनोसॉइडल वेव भी आपका बोला जाता है। तो इसीलिए जो आपका दिया हुआ है इसमें आंसर आपका, मतलब कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है तो इसको रिप्रेजेंट हम लोग किसके फॉर्मेट में करते हैं, तो वो आपका हो जाएगा साइनोसॉइडल वेव से। तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और यहाँ पे देखिए जो फिजिक्स का जितने भी इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स आपके थे तो वो हमने आपको पूरा कंप्लीट करा दिया है। और आगे का जो पोर्शन रहेगा उसमें हम लोग केमिस्ट्री पोर्शन हम लोग कवर करेंगे। तो आपका जो है यहाँ पे पूरा कंप्लीट GENERAL SCIENCE हम आपका करा देंगे टाइम से पहले। और ऑलरेडी हमने आपका history of Indian railway और इसके साथ में जो है ECONOMICS और MARKETING का ये सारा क्लास आपका हो ही चुका है। और इसके बाद CRM का भी आपका हम कंप्लीट करा देंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।